खुदा इंग्लिश मीडियम स्कूल एंड जुनियर कॉलेज में साल दो हज़र चौबीस पचीज के लिए एड्मिशन स्टार्ट हो गया है यहां बेटर एजुकेशन के साथ साथ स्पोर्ट्स एक्टिविटी, स्मार्ट क्लास्रों, कल्चरल एक्टिविटी और बेटर इंफ्रास्ट्रेक्शर मौजूद है यहां कॉलिफाइड और एक्स्पिरेंस टीचर्स हैं जो कमजोर बच्चों का खास खयाल रखते हैं पिछले 15 सालों में हुदा स्कूल से काफी होनार बच्चे पास आउट होकर समाज में अपना मुकाम हासिल किया है हाजी उमर मुसा एजुकेशन ट्रस्ट द्वरा संचालित होजा अंग्लिश मीडियम स्कूल एंजुनियर कॉलेज ओफ आर्ट्स साइंस आईटी एंड कॉमर्स आईटी एट फिफ्थ निजामपूरा अपोजिट राम भावन होटल भीवंडी हेलो फ्रेंज में फिरोज मीमन दवादी नाव सभी का स्वागत है जिस तरह शहर में वाटी का होटल का प्रक्राइट चल रहा है एक बाद एक खुला से सामने आ रहे हैं कल नगर सेवक हली मंसारी ने अपना बैयन जारी किया और उन्होंने माफी मांगियों कहा कि मैं वहा उनके तो नाम थे ही वहाँ पे लेकिन जो नगर सेवक नहीं थे उनको भी बदनाम करने के लिए उनके भी नाम जो है उस लिस्क में डाले जा रहे थे ऐसे ही दो तीन अमने हमारे सामने जिसमें से एक घिवंडी दरगा रोड के वाड नंबर 19 के नगर सेवक शकील अनसारी उनका भी नाम किसी ग्रूप में डालकर एड करके दिया गया था और उन्हों ने ये कंफर्म किया है कि मैं वहाँ पर नहीं था उसकी बात यह है हम यहां पर उनकी कुस्टी क्यों कर रहे हैं कि वो खुद हमारी दौइस के ऑफिस में आये थे उस रात में और हम लोक साथ में हमारी ऑफिस में बैठे थे तक्रीम देट से दो कंटा शकील पापा ने एक बैन जारी किया है और साथी साथ में जिस ग्रूप में उनका ये नाम डाला गया था तो उस ग्रूप के एड्मिन के उपर और जो भीजा था जिसने फॉरवर्ड किया था मैसेज उसके उपर उन् पुरे शहर को इस बात की जानकारी होगी कि पुरे शहर में एक मामला चला है नगर से वको के तालुक से के वाटिका में कुछ मुलाकात या मिटिंग हुई है नगर से वको की उस तालुक से लोग मेरे ख्याल से वहां कितने लोग थे क्या थे इसकी जानकारी तो वही लोग दे पाएंगे जो वहां थे, लेकिन खुछ लोग इसमें बदमाशी करके, नए नए नाम एड़ करके, लोगों को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, इसी तरह एक ग्रूप है, YM Company Group, वाट्स अप ग्रूप है, और मेरे दोस्त का ही है, मार मास्टर का, उसमे एड्मिन है, उ उसने एक लिस्ट बना के डाली, या उसको आई होगी हो सकता है कहीं से, जिसमें मेरा भी नाम लिखा हुआ थे, तो उस बात को लेके मेरे को थोड़ा सा फिकर हुई, और मैंने एक NC भी कर दिया भूईवारे में, उस ग्रूप पे भी और उस आसिफ अनसारी पे भी, तो इ उसके खिलाफ कानूनी कारवाई, लीगल कारवाई करूँगा, और उस बात को लेके मैंने कारवाई कर दी है, अब वो पुलिस चान्बीन करेगी, कि कहां से ये आया है और किसने उसको बेजा था, ये बात तो भी तक समझो, धकी शुपी है कि जो कुछ हुआ था, बातिका आप वहाँ पर उस दिन नहीं थे, अरे मुझको तो खुद के बारे में तो पता होएगा ना कि मत था, कि नहीं था, आप उसको साधित कैसे करोगे, ये तक वीडियो नहीं आते जो, जो लोग थे वो ही बताएंगे, कि कौन था और कौन नहीं था, और वीडियो भी है न लो के फिरोज मेमन के साथ बैट के भाजी पाउं खा रहा था, अच्छा, इसके बारे में थोड़ा सा एक थोड़ा आपको मैं जान करें लेना जाओंगा, कि यहां पे और जिन लोगों के नाम जो है बाकी, तो आपको क्या लग रहा है कि वो नाम सही ये गलत है, नहीं देखो ये कुछ तो हुआ है, जब तो शहर में इतना सोर है और लोग उस बात को खुलासा करनी पा रहे है, वो जो लोग नहीं है अगर तो मेरी तरह जो ग्रूप में चला रहे हो जाके अपनी डिफेंस में फाई आर करवाएं और अपनी सफाई दे, कि मद्याम से किसी भी चैनल क दोस्तों ये वीडियो सुनने के बाद में ये बात साबित होती है कि वहाँ पे शकिल पापा नहीं थे और अगर वह होते तो इस तरह से पुलिस कंप्लेंट और इस सारी चीज़ें नहीं करते हैं और उनको जब हमने पूछा तो उन्होंने भी यह का कि बाकी की जो नाम आय फैसे रिली साहन बंदर चौहान गॉलनी नगर सेवा के और साथ साथ में है एक ऐस्चरफ खान और मुना कणी है यह को नहीं नाम जो है उस लीस्ट में डाला गया जबके वहां पे नहीं थे उन्होंने बताय के वह सदिन कई और थे लेकिन जो वीडियो आई है, जो वीडि और लोगों को किया जा रहा है तो यह सारी यह जो है इस तरह की राजनी है अब शहर के इंदर चालू हो गये जिसे करें रोकना चाहिए और हम कोशिच करेंगे कि उस वीडियो को जल से जल बाहर निकाले कियों कि वो में उप दिखाइगे ती निरूस हमारे हमारे वीवर्स को उस बात की पुष्टी कराएंगे और उस बात को दिखाएंगे तब तक के लिए इंतिजार कीजिए वाटिका की इस पिच्चर का वाटिका की इस वीडियो का लेकिन फिलाल जो हुआ है वो गलत हुआ है और शहर की जनता इसे माफ नहीं करेंगी यह हम जानते हैं फिलाल जनता को बेवकूफ बनाना या बढ़ बार जनता को बेचना यह कही न कहीं जोगत्रिके के एक और हत्या कही जाती है जिस तरह से लोग बीजेपीके पर आरोप लगाते हैं करते हैं तो यहां पर भी कुछ नगर सेवकों की तरफ से जो यह साजिश की जा रही थी जो के इस बार सक्सेस निवी लेकिन इसके पहले पता नहीं उन्होंने कितनी बार इस तरह के काम की होगे जो सामने नहीं आई होगे तो दोस्तो हमाई साथ में ऐसी बने रहे हम आपको बाकी की अपडेट देते से रहेंगे मैं फिरोज निमान लवाइजन से थैंक्यू